नमस्कार दोस्तो इलेक्ट्रिकर टेक्निशन चैनल में आप सभी का स्वागत है तो दोस्तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से ये सीखेंगे कि हम अपने घर में पॉलर्टी टेस्टर कैसे बनाएंगे तो इसके बहुत ही सरल तरीका है बहुत ही आसानी से हम मात्र 10 से 15 रुपए खर्श करके पॉलर्टी टेस्टर बना सकते हैं तो दोस्तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पॉलर्टी टेस्टर जो होता है वो होता क्या है तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये हमारे पास एक बल्ब है जिसका connection बैटरी से होते हुए आ रहा है मतलब बैटरी से जो वायर निकलता है दो वायर आते हैं एक positive होता है और दूसरा negative होता है और उसका connection हम किसी भी बल्ब में करते हैं तो वो हमारा बल्ब क्या? glow करने लगता है, जलने लगता है तो दोस्तों इस circuit से हमको ये पता करना है कि इन दोनों वायर में से ये पहला वायर और ये दूसरा वायर इन दोनों वायर में से हमारा कौन सा positive है और concern negative है तो इसको check करने के लिए हम हमारे polarity tester का use कर सकते हैं और उसके माध्यम से check कर सकते हैं generally क्या होता है कि इसके लिए आपको multimeter की जरूरत होती है बट यदि आपके घर में multimeter नहीं है तो आप ये simple छोटी सी method जो की बहुत ही आसान है इसका use करके आप polarity tester बना सकते हैं और उससे जो है आप अपने positive और negative terminal का पता लगा सकते हैं तो दोस्तो polarity tester बनाने के लिए हमको क्या जरूरत होती है दो prop ले लीजिए एक red prop यूज़ करेंगे और दूसरा black prop यूज़ करेंगे उसके बाद हमको एक red color का LED बल्व लेना पड़ेगा और एक green color का LED बल्व लेना पड़ेगा दूसरा तो आप black ले सकते हैं बट black LED अबलेवल नहीं होता है तो उसकी जगह पर आप कोई भी color यूज़ कर सकते हो जैसे कि मैंने यहाँ पर green यूज़ किया है आप yellow भी यूज़ कर लीज़े blue यूज़ कर सकते हैं और एक हमको चाहिए होता है 10 kilo ohm का register आप दोस्तों इसका connection कैसे करते हैं तो चलिए देख लेते हैं बहुत ही आसान है एकदम आसान तरीके से मैं बताऊँगा आपको एक बार में समाझ में आ जाएगा इस LED का जो positive है जिसको हम anode बोलते है positive terminal है उसको दूसरे LED के negative terminal मतलब cathode बोलते हैं उसको उससे हम connect कर देते हैं उसके बाद आपको क्या करना है कि दूसरे LED का जो positive terminal है मतलब anode उसको इस वाले red वाली LED के negative terminal मतलब cathode से हम short कर देंगे ये दोनों terminal को आपस में हमने short कर दिया इसके बाद आपको एक point को यहाँ से register के साथ में short करना है register के साथ में short कर दिया उसके बाद क्या करना आपको कि register का जो दूसरा सीरा है दूसरा terminal उसको सीधे एक prop से connect कर देंगे और फिर क्या करना आपको यहाँ से यह जो red prop आपको दिख रही है red prop से दूसरे terminal को उसी प्रकार से short कर देना आपको यह तो आपका बन गया polarity tester अब इस के लिए क्या करना है आपके घर पे ये बैटरी तो जैसे होती है बैटरी में आप देखेंगे कि दो पॉइंट होते हैं एक पहला जो पॉइंट होता है नेगेटिब का होता है और दूसरा पॉइंट होता है पॉजिटिब का अभी आपको करना क्या है कि आपके जो आपने जो प्रॉप बनाया है जो टेस्टर बनाया है Polarity Tester उनके दोनों पॉइंट को एक एक सीरे पे बैटरी के एक एक पॉइंट पे रखेंगे मतलब एक को positive के साथ connect करेंगे और दूसरे को negative से connect करेंगे और हम ये देखते हैं कि हमारा जो red वाला LED है वो glow कर रही है तो दोस्तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका ये जो red वाला प्रॉप है ये positive पे connect हुआ और black वाला negative पे collect हुआ इसके बाद क्या करना है आपको आप same इसका direction change कर दीजे मतलब opposite कर दीजे एक दूसरे का connection interchange कर दीजे आपको क्या करना है अभी आपने red वाली प्रॉप को यहां पे connect किया था तो यहां से उठा के हमने इसको यहां पे connect किया और black वाला जो यहां पे था उसको हमने इस point पे connect कर दिया अब हमने क्या देखा कि हमारा जो दूसरी LED हमने use किया था ये वाली जलने लगी तो इसका मतलब ये है कि जो हमारा red prop है वो negative terminal पे यूज कर रहे हैं और जो black prop है वो positive terminal पे connect है तो दोस्तो अभी जैसे कि हम देख रहे हैं कि ये हमारे पास एक bulb है और bulb में connection आया हुआ है अभी आपको पता लगाना है कि आप इन में से कौन सा positive है और कौन सा negative wire है तो बहुत ही simple है जैसा कि मैंने बताया अभी आपको करना क्या है कि आपको दोनो wire के एक terminal पे अपने prop को connect करना है जैसे कि यहाँ पे मैंने red वाला prop connect कर दिया और यहाँ पे black वाला prop connect कर दिया और क्या मिला कि जो हमारी LED red वाली LED है वो glow कर रही है इसका मतलब यह हुआ कि यह जो जिस जो हमने यह red प्रोब जहाँ पे terminate किया है यह हमारा positive wire है और जहाँ पे हमने black prop को connect किया है यह हमारा negative wire है उसके बाद अभी हमने interchange कर दिया दोनों को आपस में change कर दिया तो change करने पे क्या हुआ कि हमारी green वाली LED जलने लगी इसका मतलब यह हुआ कि जो हमने red prop यूज किया था वो red वाला negative terminal पे यूज हो रहा है और black वाला positive terminal पे यूज हो रहा है दोस्तों I hope कि आपको यह video पसंद आया होगा और यदि आप चाहते हैं कि मैं electronic circuit में ऐसे ही आपको easily तरीके से video बनाता रहूँ आपके लिए तो please comment box में जा करके जरूर बता है और ये video आपको कैसी लगी ये भी जरूर बता है और यदि आपने हमारे channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लें, like कर लें और अपने friends के साथ में ज्यादा ज्यादा share जरूर करें धन्यवाद